पूरे देश का तापमान गर्ब हो रहा है कर देश के इश्तारूडर दिल के एक जिम्मेदार पदा दिकारी है हम बात कर रहे हैं भारती जन्ता पार्डी के राष्ट्रे महासरचिप डॉक्टर अनिल जैन की डॉक्टर अनिल जैन जो अपनी कोशाग रबुद्धी के लिए जाने जाते हैं संग्ठन शंता के लिए जाने जाते हैं अनिल जैन, बीजेपी का वो वरिश चेहरा, जिनकी राजरेतिक कारे कुशलता और सूज बूज पर केंद्रिये नेत्रतु को भी अटूट विश्वास है। अपनी काबिलियत के दम पर अपनी पहचान गड़ने वाले अनिल जैन, बीजेपी कोर टीम का एक ऐसा चेहरा हैं, जो कई मोर्चों पर अपनी कारे कुशलता का लोहा मनवा चुके हैं। बीजेपी के राश्टिय महासचिव, राज्यसबास सांसर और हर्याना और चथिसगड़ के प्रभारी के तौर पर ये अपनी जिम्मदारियां बखू भी निभा रहे हैं। अनिल जैन, मूल रूप से उत्तरप्रदेश के फिरोजबाद से तालुख रखते हैं। विरोजबाद से इंटर की पढ़ाई पूरी करने के बाद इन्होंने लखनव मेडिकल कॉलिज में अड्मिशिन लिया। लखनव के किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलिज से MBBS और MS करने के बाद वो दिल्ली आ गए। जहां कई बड़े प्रतिष्ठित अस्पतालों में इन्होंने बतार सीनियर सर्जन अपनी सेवाई दी। आचरण से बेहत सरल और साथ की पसंद अनिलजयन का जुकाव समाज सेवा की ओर भी रहा। चन जुडाव की इसी प्रवर्ति से उनका जुकाव संग की ओर भी हुआ। RSS से जुडने के बाद इन्होंने लंबे समय तक बतार प्रचारक अपनी सेवाई दी। उन्होंने जारकंड और बिहार में भी बतार प्रचारक उल्लेख निये भूमिका निभाई। उनके इसी रुझान और समर्पन भाव ने उनके जीवन को नई दिशा दी। और इस तरह अनिल जैन बीजेपी के प्रचम तले सक्रिय राजनीती से जुड़ गए। वर्तमान में अनिल जैन बीजेपी के राष्ट्य महासचेव और राजसबा सांसद होने के साथ साथ 36 गड़ और हर्याना के प्रदेश प्रभारी के तौर पर महत्वपूर्ण जिम्वदारी निभा रहे हैं। उनके बहु आयामी व्यक्तित्र की एक जलक ये भी है कि राजनीती में अपनी धाग जमाने वाले अनिल जैन सामाजिक कारियों के प्रती भी उतने ही समर्पित रहे हैं। वो इंटिग्रेटिट टैलेंट डेवलप्मेंट मिशन के संरक्षक के तौर पर काम कर रहे हैं। साथ ही सामाजिक सेवा से जुड़े कई दूसरे कारियों में भी इनका समर्पढ़ भाव उलेखनी ये हैं। पीजेपी में अनिल जैन केंद्रिय नेत्रतु के काफी भरोसे मन और काबिल चेहरों में शुमार हैं। जिसकी वज़ा भी साफ है। संगठन में मिली जिम्मदारियों को अपनी कारे कुशलता और राजनितिक सूझभूज के दम पर निभाने वाले अनिल जैन पार्टी की हर उम्मीद पर खरे उतरते आए हैं। तो ड़क साफ बहुत स्वागत हमारे स्खास करकर सार्थक संभाद में उम्मीद है कि आपके साथ कुछ सार्थक बाते आज हो पाएंगी। तो सार्थक बात में सबसे पहला तो जानना यही है कि आप प्रचंड भहूमत के साथ दुबारा सत्ता में आए केंदर में। तीन सो से उपर सीटे पहली बार भारते जनता पारड़ी और जनसंग के इत्यास में आपने हासल की। उम्मीद यह थी कि देश का वातवरन आप अच्छा करेंगे। देश को तरक्की की रहा पे ले जाएंगे। देश एक नई उचाई के और लेगा। कर क्या रहें आप। हर तरह वागलगवादी। देखिए देश उचाईयों की तरफ ही जा रहा है। मैं बता दूँ कि इस दूसरे मोधी 2 में आजादी के बाद जो पहला सत्र हुआ था वो सत्र भारत के इतियास का स्वानिम प्रष्ट कह सकते हैं। उस सत्र में सबसे जादा घंटे काम हुआ। सबसे जादा बिल पास हुए। सबसे जादा लंबे समय तक काम हुआ। और हमारे युवाप और मित्र जो लोकसवा के अध्यश्वने उन्होंने एक दिन में देड़ देड़ तक लगातार बगर इमर्जेंसी के सत्र चलाया। इस सब के बावजूद सबसे बड़ी बात जो भारत माता के माते पर एक तरह का कलंग था तीन सो सत्तर और पैती से कुछ धोने का काम किया। यह मुद्दे भी देश के लिए महत्रपूर मुद्दे है जी। इस सत्र में तीन तलाक कानून पास हुआ। देश की जो तथा कते माइनर्टी कहते हैं उसकी आधियाबादी करीब करीब 10 करोड लोगों के जीवन में इतना सार्थक परिवरतन एक ट्रिपल तलाक के हटने से हो सकता है। यह कानून पास हुआ। यूए पीए का कानून पास हुआ। और इसलिए मैं कहता हूँ कि देश में मुदी 2 में कुर्तिमान इस्थापित किये हैं। यह कभी न कभी यह मुद्धे 70 साल से नासूर बने थे इन मुद्धों को मुदी सरकार ने हली नहीं किया। पूरे रणिती के साथ देश भर में जिस पर कोई बवाल नहीं उठा। इस प्रकार के क्राम की। अभी जो बात जिस पर आप मुवी का बान रहे हैं। मैं सीधे आजाता हूँ कि अभी जो सिटिजन अमेंडमेंट एक्ट जो लागू हुआ है। विदेयक तो अब एक्ट में परिवर्थित हो गया है। और इसके तहट सत्तर साल से लोग जो प्रताडित थे जिनका कोई आशियाना कहीं और होई नहीं सकता था। उन प्रताडित लोगों को अगर भारत में नागरित्ता देने का काम किया है। और वो लोग जो पाकिस्तान, बंगला देश और अफगानिस्तान में रिलीजियस माइनोर्टी थे। रिलीजियस परसीक्यूशन के कारण से उनको अपना देश छूड़ना पड़ा। अब डेटा आपके साथ में भी हैं जनता को भी पता हैं फिर भी में रिमाइन करनाने की दिश्टी से आपके सामने रखना चाहता हूं कि जब भारत का विवाजन हुआ, तो भारत का विवाजन रिलीजन के आधार पर हुआ, धर्म के आधार पर हुआ, ये इसको कोई मना नहीं कर सेगा। डिवीजन के बाद जो जिनका कोई दोश नहीं था, वहाँ अल्पसंक्याक हो गई, विदेशी हो गई, ऐसे गैर मुसलिम, उन्होंने शब्द उप्योग किया, गैर मुसलिम, हिंदू, सिख और जैन, अब तो जैन अलग करने लगे हैं, जैन, पार्सी, बद, इसाई, इन्स क वहाँ अगर प्रताड़ना होती है, तो भारत में उनका स्वागत है, वो आज भी है, आना चाहें, आज आ जाएं, और जब आना चाहें, तब आएं, तब भारत में स्वागत होगा, इस बात को स्वेम गांदी जी ने 26 सितंबर 1947 को का, 25 रोवंबर 1947 को कॉंग्रेस ने अपन पाली करना, यह हमारा दायत तो है, यह रिजॉलुशन पास हुआ है, तो अगर वो काम कांग्रेस की सरकारों ने अगर नहीं किया, और भारती जनता पार्टी की नरेंद मोदी जी की सरकार ने किया है, तो इसके लिए तो सभी माइने में सब को साधुबाद देना चाहें, साधुबाद देना चाहें, अब तक हम आपका जो इतियास देखे हैं, तो हमेशा आपने यह बता कि कॉंग्रेस ने कुछ ठीक नहीं किया, जो किया देश को बरबाद करने का काम ही किया, आजादी के बास से, लगातार आप उधारन से समझाते आ रहे हैं देश के अपर, प 2003 में, ग्रह मंत्री थे अडवानी जी और नेता प्रतिपच थे मनमौन सिंग राजस्वा में, उन्होंने अडवानी जी को इंगित करते हुए कहा कि ग्रह मंत्री जी, डिप्टी प्रामिनिस्टर साब, इस देश में जो बंगला देश से आने वाले हिंदू और सिख हैं, य और अडवानी जी ने उन्हें भरुसा दिया था कि हम जरूर इस पर विचार करेंगे सानबूती पूरवग, उसके बाद असम के मुख्यमंत्री तरुन गोगोई या राजिस्तान के मुख्यमंत्री अशोग गहलोत, अभी नहीं, पुराने टर्म में, उन्होंने अपने अलप संक्या कहें, इनके उपर सानबूती पूरवग विचार होना चाहिए, हिंदुस्तान में, ये बात उनके लोगों ने लिखा है, और इसी काम को अगर इस सरकार ने किया है, तो इनको तो साधुबात देना चाहिए, एक बात आप से जानना चाहता हूँ, आपने डॉक पूरी दुनिया कायम रही है, काबलियत को मानती है, आर्थिक बसलों पर उनकी सलाह को तो आप कोई गंभीरता से ले लेते हैं, और जन्ता के संद्र में मुद्दा उठाए, आपने गंभीरता से ले लिए, जिनको कभी आपने जन्नेता नहीं माना, ये विरोधा भास, वक लोगों ने इसका सपोर्ट किया, जिन लोगों ने इनकी मांग करी, आज वो किस मूँस है, वो गांधी जी का, नहरू जी का, सर्दार बल्लभाई पठेल का, इविन स्रीमति इंद्रा गांधी का, और मन्मौन सिंग का, और अपने मुख्यमंत्रियों का वरोध करने के नागरिकों का, ये CAA से कोई सब्बंद नहीं है, नागरिकता संशोधन अधनियम से उनका कोई सब्बंद नहीं है, क्योंकि 130 करोड दादेश के नागरिक इस से प्रभावित होने वाले नहीं है, ये नागरिकता देने का काम, जो रिलिजियस पर्सीक्यूशन जिन बे धार में परताड़ना हुई है, उनको हम दे रहे हैं, अगर हम किसी को मानवता के आदार पर सहुलियत देने की बात करते हैं, नागरिकता देने की बात करते हैं, उनकी बहु बेटी, बेहन बेटियों की इज़द बचाने के लिए कदम उठाने की बात करते हैं, तो इस से इनको क तो तो हम संकीन है और वह एक सेक्ट की बात करते हैं वह ब्रॉड माइंडेड है फिर अगर मुसल्मान को नागरिक्ता देंगे वहां का धर्म मुसल्मान है भारत का विवाजन को किया फिर तो अगर बंगलादेश और पाकिस्तान का नागरिक्ता हो कि तो तब मिला दो सारा ब्रहत बहरत बना दो यह इस बात को कहना चाहते हैं क्या अगर यह बात कहना चाहते हैं तो खुल के बोले कि यह बात कहना चाहते हैं आखिर इनका मकसद क्या है जिस चीज पर डिवीजन हुआ हिंदू-मुसलिम के अधार पर और अगर मुसल्मान को आप नागरिक्ता देंगे और वो भी बंगला देशी पाकिस्तानी और अफगानिस्तानी उनको हम देश के मुसल्मान की बात दी कर रहें ये बाहर के मुसल्मान के लिए इनका दिल इतना पसीज रहा है तो फिर बहतर भारत की बात करें इसके संदर में विरोत के संदर में अपना एक आखलन है लोगाई आखलन यह आया है कि जो आपने एनर्टी असम में लागू किया और वहां पे लागू होने के अंतरगत 19 लाख लोग ऐसे हैं जो एनर्टी के तहट बाहर हैं जिनके संदर में भारत की नागरता प्रमारित नह कहते हैं देखे यह इनको हमेशा बोट बैंक की राजनीती दिखती है मैं कह रहा हूं कि जिस बात को जब देश विभाजित हुआ तब तो बोट बैंक नहीं था तब गांधी जी ने कहा तब कॉंग्रेस ने पास किया सरदार बल्लबाई पटेल ने का नहरू जी ने का 71 बं 73 में इंद्रा गांधी का भाषण है मैं अभी यूट्यूब पर निकलवा लीजे इंद्रा गांधी ने इन्फिल्टेटर्स के बारे में क्या का है और बाकी लोगों के बारे में क्या का है अगर इस देश में धर्म के आदार पर दिविजन होता है और उसके बाद लोगों क तो धार्मिक परताड़ना होती है बाहर उन लोगों को राइट फॉर्म दी बेरी विगनिंग यह प्रियम्ट गया यहां के नेतावने कैसा हो सकता है तभी उन्होंने का था गंदी जी तब तो बोट बैंक की राजनीती नहीं थी आज बोट बैंक की राजनीती दिख रही इन मुसल्मानों को बोट की बस्तू समझा अब मुसल्मान समझने लगे और सेंसिविल मुसल्मान यह बात कह रहे हैं उनको ध्यान में लगी है कि यह हिंदुस्तान के मुसल्मान से इसका कोई वाक्या मतलब ही नहीं है लेकि मुसल्मान जोड़ दो तो मुसल्मान पागल हो जा पार्टियों ने मिलकर इस देश में बवंडर खड़ा करने के लिए क्योंकि इनकी खिस्याथ थी खिस्याथ किसमें से ये नरेंदर मोदी जी को अपने किसी एजेंडे पर रूक नहीं पाए मोधी जी दुवारा बड़े भहुमत के साथ आगे देश में तो अब इन्हें ने क्या बितंडा बात खड़ा किया जाए कैसे इनको रोका जाए इसके करण से ये हर समय पर ये ऐसी भ्रहम पहला कर करने की कोशिश करी पीछे भी जब तमाम बिल पास वे तब भी कोशिश करी तब होनी पाया इस बात को इन्होंने बड़ा चड़ा कर पेश किया कुछ लोग भरांती में आगे और अब उनको समझ में आ रहा है तो अब सब चीज़ थम जाएगी आपको नहीं लगता है कि पार्टी इस बार परिस्थिती का आखलन करने में कहीं चूग गए आपने सुएम बताया कि पहले हम इतने बड़े बड़े बिल लाए चाहे तीन तलाक के संदर में आप लेकर आए चाहे धारा 370 के संदर में लेकर आए चाहे राम अंदर के संदर में अदालत के फैसल आए सब कुछ बड़ा शांती बून रहा जिसका ये दिश आदी नहीं था इतने बड़े बड़े कदम हुए और शांती के साथ हुए पर इस बार जब ये आया तो आपको लगता है कि इस बार आखलन करने में कहीं न कहीं सरकार और संदर दोनों चूख गए यो फैसले अब आप ले रहे हैं जे भी नड़ा जी के दिश्टा में कारकम हो रहा है उसमें संकल्व ले रहे हैं ब्रह्म निवारान के लिए ऐसा नहीं लगता था कि ये लोग इस हद तक उतर जाएंगे राजनीती के लिए इस हद तक नीचे चले जाएंगे आप उच्छे दम्रम का और कपिल सिंपल का रास्वा का बाश्र देख लिए ये एक तरह से धंगा रहे हैं को आखकोर वैस Doll ये संभीधान को मानने वाले लोग आप लोग सवाल करेवं मैं आतरी दम्रम करता हूं कि जो लोग यह कहते कि हम इस कानून को नहीं मानेंगे उन से पूपिलिए किius भ्रहान के समयान को मानते हैं के समयान की शबत लेकर आज मुख्वमंत्री बनेंंगे वो यह कैसे कह सकते हैं कि देश की संसद में दोनों सद्रों से पास हुए कानू को नहीं मानेंगे अपके लिए सवाल है फिर उनके कदमों पर में सवाल है यह उन्होंने ब्रहन भ्रम पहलाने में कहीं कुछ हद तक सफल हो गए कुछ अराजक तत्विन के साथ मिल गए कुछ फ्रस्ट्रेशन में लोग आगे इस कारण से ऐसा हुआ है और इसको हमने कंटेन भी कर लिया है और मैं तीन करोड जो लोगों से जन्संपर्ग की विवस्ता है उस समिति का काम राश्टी इस्तर पर मुझे ही देखना है संदर में अब आप परितने कर रहे हैं पर आपको नहीं लगता है कि ब्रह्म बनाने में आप लोगों का भी बड़ा योगदान था आप लेकर आये थे नागरिकता संशोधन विदेहक साथ मैं बात करने लगे एनार्सी की एनार्सी को लेकर ही पूरा वातावरण ऐसा बना अमिश्य शाजी ने स्वेम संसर में बोला एनार्सी हम लागो करेंगा विया सम्मे किया पूरे देश में लागो करेंगे दो हजार चौबिस तक करकर रहेंगे एक एक को बहार बेजेंगे प्रधान मंत्री जी राम लीला में भाषण देते हैं मैदान में कि एनार्सी की बात ही किसने की एनार्सी पर तो कोई विचार नहीं हुआ देश तमज नहीं पहा रहा हुए प्रधान मंत्री को सही बाने या ग्रहे मंत्री को तो NRC पर कोई बात करने का जो NRC को लेकर ड़दाने धंगाने की बात करे है वो गलत है यही बात हमीशा ने कही थी हमीशा जी ने का कि हमने कोर्ड के आधिस से खाली हसम में NRC लागू किया था यही बात परदान मंतरी जिने मेरा साफसा सवाल है देश का घ्रह मंत्री देश की सबसे बड़ी पंचैत में ये बोल रहा है कि अनिल जैन जी भी ये कह रहे हैं तो इसके बाद में और क्या बच जाता है और अगर इसके आदार पर विपक्ष सवाल उठा रहा है तो उसकी क्या गलती है जब कुछ बनाई नहीं था तो ग्रह मंत्री झीक को जौड थी बोलने की? तोनोंने ये नहीं बुला कria अभी एनरसी लाएंगे एक बाद हमने जब उस स्मय भी ग्रह मंत्री ने कहा था कि ये नागरिकता देने का सवाल है नागरिकता छीकिने का सवाल नहीं है इसलिए आज हम नागरिकता संशोदन अधनियम पर बात कर रहे हैं और उस पर ही बात रखें ये रास्वा में भी और दूसरी बात जब उन्होंने कहा कि NRC जब आईगी तब उस पर चर्चा करेंगे हम NRC अभी जो NRC है उन्होंने ये कहा थाज देश में जब NRC पूरी आईगी अभी जो NRC है वो तो सुप्रीम कोर्ट के आदिस से केवल असम में आई है जब NRC पूरे देश में लाग होगी तब उस पर चर्चा करेंगे तो ये आज NRC से CEA को जोडने का और डर दिखा कर लोगों को बरगलाने का कि तुमानी नागरिकता चली जाएगी गरीव आदमी 130 करोड नागरिकों के लिए कोई समस्या नहीं है जो बेसिकली इनकी आड में वो अपनी राजनेती ग्रोटी सेखना चाहते हैं या कईना कई अपनी वोट बेंक को एड्रेस करना चाहते हैं और गलत घ्रम के कारण से ये इसको एक्सपोज करने की ज़रूरत है यही मैं कहना अभी हम शरणार्थी को नागरिक्ता देने की बात कर रहे हैं इस पर हमें इस पर तोना चाहिए इसमें कहां कमी है जो यह प्रियम्ट पहले से कर लीजिए कि यह हो जाएगा जब होगा उसके नियम कानून आएंगे तब चर्चा करेंगे अभी कहां से चर्चा कर लेंगे अभी कहां से चर्चा कर लेंगे यह आपका कहना है एक और विशे साथ में जुड़ गया नर्सी यह के संदर में देश हुल जा हुआ था आप एंपीर के संदर में कहानी लेकर आगएं एंपीर के संदर में कली ग्रहमंत्री जी का एक इंट्र्व्यू आया जिसमनमा का कि ए इस देश में अब तक इंडिपेंडेंस से पहले आठ वार जन्गड़ना हुई है और इंडिपेंडेंस के बाद साथ वार जन्गड़ना हुई है यह अभी जो होगा यह आठ वी बार मतला सोल वी बार टूटल मिलाके जड़गना हो और जहां तक NPR की बात है 2010 में मनमौन सरकार ने कानून बनाकर नेशनल वर पॉपूलेशन रजिस्टर बनाने की बात कहिए उन्होंने जो बात कही थी उसका स्वक्त यह है क्योंकि 2011 में जन्गड़ना हुई थी 2010 के बात 11 में हुई NPR की बात तब्लाई उन्होंने कार्ड माते थे 15 में भी वात आई और उसके अब 2020 में, 2020 में एन पी आर बनने वाला है, बीस में जनगड़ना होने वाली है, जनगड़ना का अभिप्राय क्या है, नेशनल पॉपुलेशन रेजिस्टर का अभिप्राय क्या है, देश की जितनी भी योजनाय बनती है, चाहे बीपील की योजनाय बनती है, चाहे जितनी वे को आधार मानती है आज भी UN में हमारी जणगरना 2011 की जणगरना है उसके आधार पर सारी को एनर्सी से क्यों जोड़ रहे हैं जो भी फैसले यूपीय सरकार ने लिए अमूमन आपकी सरकार उन्हें बदलती दिखाई देती ते उन फैसलों को कारिश कर दी एन पीर एक ऐसा फैसला है जिस पर आप पूरी द्रड़ता के साथ कदम आगे बढ़ा रहे हैं अनिल जो भा करता हैं कौ owको निर्स्त का कोई फैसला है क्या कि हमने व्रृत 2019 यूजनाओं को खार उंच करते हो पर भी हुआ चलाते हैं मनरेगा को लेकर जितने जोर शोड़ से आपने उसे खारिच किया कि इस से ज्यादा खराब आपकुछ नहीं कर सकते थे फिर भी आप मनरेगा को चला रहे हैं मेरा तो एन पियार को लेकर सिर्फ आपसे इतना पूछना है मन्रेगा के बारे में मानिय प्रधान मंतली जी ने संसद में सपस्ट कहा है कि हम मन्रेगा को जोर सोर से चला रहे हैं और बढ़ा कर चला रहे हैं आपने भी वो सुना है मैंने भी सुना है सारे देश के पहले उन्हों ने ये कहा था निखलाबनानी रहे है हमने खेती में जूड़ा है और जो वेल फेर स्कीम्स में जूड़ा है हम इसको आगे बढ़ा रहे अब अलग बात पर आता हूँ जिसका जिक्र आपने पीच में किया था वो है केंदर की सूची का विश्य है जो हमारी संग्य विवस्ता है इसके बावजूद भी उसे लागू करने से इंकार कर रहे हैं नर्यन मोदी जिनके संदर में बारती जंता पार्टी दावा कर दिये कि आजाद हिंदुस्तान के अबाद का सबसे मजबूत प्रधान मंतरी है सबसे मजबूत सरकार है राज्य जिस तरीके की आँखे दिखा रहे हैं इसका जवाब देंगे या सम्विधान के उलंगन की इनकी कोशिशों को बरदाख करेंगे देखिए सम्विधान का उलंगन देश की जनता किसी को नहीं करने देगी एक बार जब सम्विधान की शपत लेकर मुख्यमंतरी बने हैं तो मुख्यमंतरी को सम्विधान को लागू करना पड़ेगा और अभी इसका एक ताजा उधारन अभी बंगाल में अभी परसों ही हाई कोट ने ओर जारी किया है कि जिस परकार से ममता सरकार ने दीदी की सरकार ने सीए के बारे में जो बिग्यापन लेकर और हम लागू नहीं करेंगे और हम लागू नहीं करेंगे कि यह नहीं लगा सकते क्योंकि जो चीज कानून बन गई है संसद में भारत के संविधान का हिस्सा बन गई है उसको कोई सरकार इस तरह से बिग्यापन जारी करके ना नहीं कह सकती है यह अभी जब आप यहां पर इंटर्व्यू दे रहे हैं समय पे कमलना जी बोपाल के मैद जो खके अलान कर रहे हैं कि इसा लागू नहीं किए जाएगा और आपकी सरकार के वल देख रहे हैं इतनी मजबूत सरकार कभी के साहत याए डेभी आंसे मैं देखने और करने में लाई करने में अभी इसके नियम बनने ढすकता अब यह लाउनु नहीं करेंगे ऐसा संभव नहीं है व жд की सबसे परानी पार्टी जो अपने आपको बहुत दावा भरती कि है एक बात चेप्टन की रक्शा की रहनमंद्री होने पाणून होते हैं। जो भी फैसले लिए गए हैं वो देशित में लिए गए हैं सम्विधान की सीमाओं के भीतर लिए गए हैं और किसी भी सरकार को या किसी भी पार्टी को या अधिकार नहीं है कि वह सम्विधान से परे जाकर कोई बात कहे या अमल में लाने की चेश्टा करे तो यह तो डॉक् पाने हमारी चर्चा सार्तक रही होगी तो दोस्तों ये थे डॉक्टर अनिल जाएं तो बहुत बहुत धन्यवाद अनिल जाओ आपका हमारे साथ समय विताने के लिए तो इस बाचीत के बाद में फिर मुलाकात होगी एक नई शक्सित का मुझे दीजिए यहाद साथ पढ़ा हुआ हुआ है